नमस्कार साथियो एक बार फिर से आरजे मैदा यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है यह रॉयल डेलिशयस का प्लांट है लगबग 10 से 12 साल का प्लांट है और जैसे कि आप सभी को पता है आज कल प्रोनिंग का टाइम है प्रोनिंग हो रही है तो आपको हम अपने प प्रैक्टिस दिखाते हैं कि हमने किस तरीके से प्रैक्टिस की है और हम किस तरीके से अपने ओर्षड में प्रोनिंग करते हैं आप देख सकते हैं इस तरीके से हम प्रोनिंग करते हैं अपने प्लांट में प्रॉपर बड़ ही बड़ है यह नीचे से लेकर उपर तक आप सकते हैं प्रॉपर बड़ ही बड़ आपको देखने को मिलेगा तो आप इस तरीके से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं सबकी अपनी अपनी प्रैक्टिस है तो हमारी जो प्रैक्टिस है वह हम आप से सांजा करेंगे किस तरीके से हम इन पर काम कर रहे हैं और किस तरीके से हम अच् और फरवरी अगर आप जनवरी और फैब में प्रोनिंग करते हैं सबसे बड़िया टाइम है यह प्रोनिंग के लिए देख सकते हैं किस तरीके से हमने इस पे प्रोनिंग किया है बड़ देख सकते हैं किस तरीके से बड़ है और यह देख सकते हैं इसकी लैंद देख सकते हैं इस पे अगर आप ध्यान दें कोई भी सेंटर लीडर नहीं है सारी की सारी मल्टिपल लीडर है इसमें इस प्लांट में और देख सकते हैं यहां से यह ब्रांच हम अगर हम इसको लें कि देख सकते हैं नीचे से इधर को भी ब्रांच है इधर को भी इधर को भी हर तरह को ब्र प्र्मेरी प्र्मेश सकेंडरी प्रॉ्zasab रखा है डो बहुत ही आम कि गना था जैसे इस तरीके से उनको हमने खट कर दिया है भाकी सब ब्राँच हमने रखा है इस तारीके से जो सुझनार्ड्री प्राइमएरी इस असलग रख़ै इस तरीके से देख सकते हैं, हमने maxim Lebrand Stream वालों के लिए जिसका sunny side है उनके लिए यह best pruning है आप ऐसा कर सकते हैं क्योंकि मेरा खुद का orchard भी sunny area में हैं तो मैं light pruning करके ना तो इसमें देख सकते हैं जादा कहीं गाव नहीं है और ना ही इसमें उतना canker वेरो की दिक्कत अब मुझे आ रही है स्टार्टिंग में मुझे काफी दिक्कते इसमें आती थी अगर मैं इसमें काफी head back देता इनको पीछे लाता सारा का सारा जैसे कि आप इस ब्रांच को देख पा रहे हैं यह वाली ब्रांच कितनी लंबी है कितने आगे तक है अगर मैं इसको पीछे लाता ब्लॉक करता इसको cluster से पीछे लाता तो मुझे definitely पेपड़ी बार और कैंकर की दिक्कत का सामना करना पड़ता पर मैंने क्या किया कि इसको आगे से light pruning से वहां पे ब्लॉक कर दिया है और इसमें proper bird देख सकते हैं यह पीछे से लेकर आगे तक इन ब्रांच पे proper bird आपको देखने को मिलेंगे और टॉप से ब्लॉक हो चुकी है मेरी जो जितनी मुझे नीड थी जहां तक मैं इससे fruit निकाल सकता हूँ जितना मैं इसको संबाल सकता हूँ जितना यह branch जेल सकती है वो उतना मैंने इस branch को रख है और वहां से टॉप से ब्लॉक कर दिया है बाकी इसमें bird देख सकते हैं कितने प्यारे bird इसमें बने हैं यह देखिए आफ यह देखिए अगर यह man branch है तो यह primary है और वो secondary branch है तो secondary branch तक हमने सब रखा है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं सबसे important क्या है इतना भीमा अगर आप देख पा रहे हैं आप सोच रहोंगे कि यह बहुत ज़्यादा विमा है इसमें floor, full काफी ज़्यादा आएंगे तो setting के chances कम हैं लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो नीचे के और देखिए अंदर के और अगर मैं दिखाऊंगा आप के और यह देखिए इधर इधर देखिए proper bird thinning इनमें हुआ है यह देखिए bird thinning होने के बाद यह हमें जो भी वीमा मिला है यह देखिए proper fruiting में यह भी fruiting में यह भी fruiting में सारा का सारा वीमा fruiting में है अब की बार अगर इसमें से कुछ मुझे वीक लग रहा है तो मैं इस तरीके से इनकी चंटाई भी कर दूँगा, कुछ भी में कम रख दूँगा, वैसे मैंने काफी हद तक इसमें चंटाई भी कर दिये, बाकी आप पे डिपेंड करता है, आपने कितना क्रॉप लेना है, कितना नीन लेना है, यह देख सकते हैं, यहां मुझे अर बर्ड है, यह देख सकते हैं, यहां बर्ड कर सकते हैं, अगर आपका Shady Side है, तो आपको देफिञिए पीछे आना पड़ेगा, लेकिन अभी मेरे पास यहां पर बर्ड बन रहा है, और इस ब्रांच में जब बढ़ बन जाएगा तो मैं इसको जादा बढ़ अगर मेरे पास होंगे तो मैं इसे धीरे-धीरे करके पीछे ला सकता हूँ यह देख सकते हैं कितनी छोटी सी ब्रांच है और इसमें बढ़ देखी कितना प्यारा सा है ठीक है तो आप इसको भी धीरे-धीरे पीछे ला सकते हैं जब आपके वास जादा बढ़ होंगे जब आपके अंदर तक बढ़ आ जाएंगे तो आपको क्या, जब ज़ादा बड होंगे, आपके टौप से लेकर पीछे तक बड होंगे, तो क्या होगा, सैफ फ्लोजब रिवर्स आएगा, आगे ज़ादा इप्लांट नहीं जा रहा है, मेरा प्लांट देख सकतें, मैकसिम्मम, साथ वां ईप्लांट देखें, जादा बीम आपके पास हो जाएंगे तो अच्छे से बीम चंटाई भी कर पाओगे और जो सैफ फ्लो है वो जाधा ग्रोथ में जाके आपका रिवर्स आएगा तो आपको यह वाले रिज़र्ट देखने को मिलेंगे यह देख रहे हैं आप यह वाले जो है यह डोटकू आप सेंटर लीडर तक पहुंचोगे जो सेंटर में नीचे तना है वहां तक आते आते आपको साथ से आठ साल लग जाएंगे लेकिन एक ना एक दिन आपको जरूर वहां तक बीमे देखने को मिलेंगे जब आपकी इतने अंदर तक बीमे देखने को मिलेंगे तो आप डेफि अगर आप स्टार्टिंग में ही एडबैक मारोगे इतने मोटे उड़ घाव देंगे तो डफिनचली क्या होगा वहाँ पे कैंकर भी आएगा पेपली बार्क भी टफिनचली आएगा तो आप क्या कर आप को आगसे बलोॉक करें टॉपमे और उसके बाद उसके अब निए अब्रीस आएगा उसके बाद धीरे-धीरे करके आप पीछे आएगा ह many विस तरीखे से ऐकाम कर सकते हैं और इस तरीखे से फिर आपके यह देखिए यह के सारी कि आपके खुल जाएगी। और सारा का सारा प्लांट आपका बड में कनवर्ट हो जाएगा जब आपका प्रॉपर बड भर जाएगा अंदर तो आप डेफिनेटली भाहर से किसी को ब्रांच अब मैं चाहूं तो इन ऐसे ऐसी ब्रांच को इधर से काट सकता हूं पर मुझे अभी अच्छी क्रॉप मिल रही है क्योंकि मेरे पास कम प्लांट है तो मैं क्यों ने इसको अच्छे से मैनेज करूँ और भाहर तक अच्छे से क्वालिटी फ्रूट लों अगर आप इसको देखे देखिए इस तरीका से सुईया सारी ब्रांचे सो इकुला ऑपन लेडर सिस्सिंटम टाइप की क्ली फ्लांट लगवग चनवरी फरवरी में प्रूनिंग करता हूँ तो आपको अभी प्रूनिंग के रिगार्डिंग और भी अच्छे से अच्छी वीडियो देखने को हमारे चैनल पे मिलेगी तो आप हमारे साथ बने रही है जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आर्जे मैत यूटूब चैनल को आप सस्क्राइब करें और बैतरीन जो हमारी प्रैक्टिस है वो हम आप से आपके साथ सांजा करते रहेंगे वीडियो को अन तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद